हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग देखने वाले हैं यूनिट थ्री जिसका नाम है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। इस यूनिट का हम लोग पहला चैप्टर देखेंगे जिसका नाम है Introducing डेटाबेस। सबसे पहले इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करते हैं। डेटाबेस क्या होता है? डेटाबेस एक collection of inter related data होता है और इसको एक तरह से computer based record keeping system भी कहा जाता है। पहले के ज़माने में क्या होता था, जब उनको किसी भी डेटा को रखना होता था तो एक वो अपने नोटबुक में लिखकर उसको रखते थे। लेकिन आजकल क्या है कि उसी डेटा को वो लोग क्या कर रहे हैं, कंप्यूटर में डेटाबेस में रख रहे हैं, किसी सॉफ्टवेयर का यूज करके या किसी प्रोग्राम का यूज करके। यानी इसमें ये फ़ायदा है कि आजकल के जो सिस्टम है, कंप्यूटर है, इसमें आप कितना भी डेटा रखें रख सकते हैं, इसमें कोई लिमिट नहीं है। मीन्स कि आप बहुत ढेर सारे डेटा रख सकते हैं और आपको काफ़ी कम मेहनत भी करनी पड़ती है इसके लिए। नेक्स्ट आते हैं डेटाबेस फंक्शनिंग। एक्चुअली में डेटाबेस काम कैसे करता है, ठीक है। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि डेटाबेस से अगर हमें इंटरेक्ट करना होता है तो उसके लिए एक सॉफ्टवेयर होता है जिसका नाम है एसक्यूएल। एसक्यूएल सॉफ्टवेयर को क्या करते हैं हम लोग इंस्टॉल करते हैं और इसी एसक्यूएल सॉफ्टवेयर से हम लोग कुछ कमांड लिखते हैं और कमांड के थ्रू ही हम लोग डेटाबेस से इंटरेक्ट हो पाते हैं। शॉर्ट में समझेंगे। नेक्स्ट है how database works. Database किस तरह काम करता है और किस तरह से जो डेटाबेस है वो अपने रिकॉर्ड को मेंटेन करता है। तो बेसिकली जो डेटाबेस सिस्टम है, ठीक है, ये ढेर सारे हम बोल सकते हैं कि डेटा को स्टोर करके रखता है। और जो डेटाबेस है एक इसकी एक मतलब बहुत अच्छी खासियत है कि आप डेटाबेस में डुप्लीकेट डेटा को नहीं रख सकते हो। अगर कोई भी डुप्लीकेट डेटा है तो आप उसको आसानी से फाइंड आउट कर सकते हो या जो डेटाबेस है उसको उस डेटा को एक्सेप्ट ही नहीं करेगा, ठीक है। तो किस तरह से काम करता है डेटाबेस यहाँ पर दिया गया है। जैसे कि यहाँ पे एप्लीकेशन प्रोग्राम है, लाइक ये जान लीजिए सॉफ्टवेयर है और ये आपका डेटाबेस है और ये सारे क्या है, यूजर्स हैं। तो क्या करते हैं जो यूजर्स होते हैं प्रोग्राम का यूज करके इस डेटाबेस से क्या करते हैं, डेटा को फेच करते हैं या डेटा को डिस्प्ले करते हैं, जो भी चाहते हैं। ये यूजर्स एक प्रोग्राम का यूज करके डेटाबेस से इंटरेक्ट हो सकते हैं। तो इस तरह से काम करता है डेटाबेस। आगे बढ़ते हैं, एडवांटेजेस ऑफ डेटाबेस। डेटाबेस के फ़ायदे क्या होते हैं? सो ये क्या करता है, रिडुडेंसी को कम करता है। रिडुडेंसी का मतलब होता है डुप्लीकेट, यानी डुप्लीकेट जो भी डेटा होते हैं आपको ये हटा देता है, यानी ये रिमूव कर देता है आपके डेटाबेस से। दूसरी चीज़ है, ये क्या करता है, Database can contain data inconsistency to a large extent. Data inconsistency का मतलब कि आपका जो डेटा होता है वो एक सीक्वेंस में और कुछ रूल्स को फॉलो करते हुए वो आपको जो डेटा होता है वो डेटाबेस में सेव होता है, ठीक है, उसको बोलते हैं डेटा इनकंसिस्टेंसी। इनकंसिस्टेंसी का मतलब कि आपका जो डेटा होता है एक्यूरेट होता है, सही होता है। तो ये सारे फ़ायदे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर डेटाबेस इन्फोर्स स्टैंडर्ड्स, इसके कुछ रूल्स रेगुलेशंस होते हैं, लाइक इसमें आप डुप्लीकेट डेटा को नहीं रख सकते हो, या आप जो भी टेबल क्रिएट कर रहे हो, मीन्स कि आप कोई भी टेबल क्रिएट कर रहे हो तो एक से ज़्यादा टेबल्स हम बोल सकते हैं, एक से, एक से ज़्यादा कॉलम्स को आप प्राइमरी की नहीं बना सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, data can ensure the data security. ये डेटा सिक्योरिटी भी प्रोवाइड कराता है हमें, ये काफ़ी फ़ायदा होता है, लाइक हमारा जो डेटा है वो काफ़ी सेफ रहता है, ठीक है। इसकी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती कि हमारा जो डेटा है वो लीक हो सकता है या कोई दूसरा मिसयूज कर सकता है। नेक्स्ट है रिलेशनल डेटाबेस। रिलेशनल डेटाबेस का मतलब है कि ऐसा डेटाबेस होता है जिसमें आप अनलिमिटेड डेटा को स्टोर करके रख सकते हो, ठीक है। ये होता है रिलेशनल डेटाबेस। और रिलेशनल डेटाबेस में क्या होते हैं, टेबल्स जो होते हैं एक दूसरे से लिंक्ड होते हैं आपस में, ताकि हम लोग बार-बार जो फील्ड होता है उसको हमें लिखना ना पड़े, ठीक है। नेक्स्ट है, अब यहाँ पर आता है, अब रिलेशनल डेटाबेस कौन-कौन से सॉफ्टवेयर होते हैं, तो पहला है, ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस, दूसरा है बेस, ओरेकल एंड माईएसक्यूएल। ये क्या है, मैं हम बोल सकते हैं कि एसक्यूएल या हम डेटा, डेटाबेस सॉफ्टवेयर है जो जिसका हम लोग यूज करते हैं किसी भी डेटाबेस से इंटरेक्ट होने के लिए। बेस क्या होता है, आप किस तरह से इसको ओपन वगैरह करते हो, ठीक है। तो ओपन करने के लिए क्या है, बेसिकली आप इसको डायरेक्टली क्या कर सकते हो, आपको इंस्टॉल होगा तो ऑल प्रोग्राम पर जाओ, स्टार्ट में बटन पर क्लिक करोगे, ठीक है, इसके बाद ऑल प्रोग्राम पर जाओगे, इसके बाद से क्या करोगे, डबल क्लिक करोगे open office dot O R G base पर, ठीक है। इसके बाद से आपका जो हम बोल सकते हैं सॉफ्टवेयर है वो ओपन ऑफिस ओपन हो जाएगा। या तो आपका जो आइकन है वो डेस्कटॉप पे है, ठीक है, तो डायरेक्टली डबल क्लिक करके वहाँ से आप ओपन कर सकते हो, इसकी कोई बड़ी वो दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब देखो टेबल्स में क्या क्या होते हैं, अब अब डेटाबेस में क्या क्या होते हैं, डेटाबेस के कंपोनेंट होते हैं, टेबल्स होते हैं, क्यूरीज होती है, फॉर्म्स होती है, रिपोर्ट्स होते हैं। ये चार कंपोनेंट होते हैं आपके डेटाबेस में। टेबल्स क्या होता है, अब यहाँ पर टेबल्स क्या होता है, बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ है रो एंड कॉलम्स। टेबल किससे मिलकर बनते हैं, रो एंड कॉलम से मिलकर बनते हैं, तो इसको टेबल्स कहा जाता है, ठीक है। अब component of a table, table के कौन कौन कंपोनेंट होते हैं, तो डेटा आइटम होता है, ठीक है, फील्ड होता है, अब फील्ड को भी एट्रीब्यूट भी कहा जाता है। इसके बाद से रिकॉर्ड होता है आपके टेबल में, इसके बाद से आप बोल सकते हो रिलेशनल होता है, रिलेशन होता है डेटाबेस में, ठीक है, ये सारी चीज़ें होती हैं। चलिए थोड़ा थोड़ा समझते हैं इसको।
अगर आपको इस PDF को डाउनलोड करना हो तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ताकि आप वहां जाकर आसानी से इसको डाउनलोड कर सके और आराम से TERM 2 EXAM के लिए आप तैयारी कर सकें। तो डेटा आइटम क्या होता है? Data items the use the smallest unit of the, ठीक है, name data. It may consist of any number of a field और टाइप बाइट्स। ये क्या होता है, कोई भी नंबर हो सकता है या कोई भी हम बोल सकते हैं वैल्यू है, उसको डेटा आइटम बोलते हैं। फील्ड किसको बोलते हैं, जैसे स्टूडेंट्स नेम हो गया, ठीक है, या स्टूडेंट एड्रेस हो गया, इसको बोलते हैं फील्ड। रिकॉर्ड किसको बोलते हैं, रिकॉर्ड हम बोलेंगे किसी पर्सन के बाद में बारे में एक कंप्लीट इन्फॉर्मेशन, ठीक है, उसका नाम क्या है, एड्रेस क्या है, ठीक है, उसकी आईडी क्या है, तो ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन ही, ठीक है, रिकॉर्ड कहलाता है। रिलेशन क्या होता है, रिलेशंस का मतलब कि जो टेबल्स होते हैं वो आपस में लिंक हो जाते हैं, ठीक है, उसको रिलेशंस बोलते हैं। और types of keys in the tables, tables में कितने तरह की होते हैं, प्राइमरी की होती है। प्राइमरी की का मतलब कि ऐसा कॉलम जिसमें आप डुप्लीकेट डेटा को इंटर नहीं कर सकते हो, उसकी जो डेटा होती है सारे के सारे, ठीक है, क्या होती है, यूनिक होती है, अलग होती है, उसको बोलते हैं प्राइमरी की। कंपोजिट की क्या होता है, कंपोजिट की का मतलब होता है the primary key that consist of a combination of two modified attributes और known as a composite key. मतलब कि दो इसमें एट्रीब्यूट्स क्या हो, अवेलेबल हो, फील्ड हो, ठीक है, सेम तरह के, उसको बोलते हैं कंपोजिट की। अल्टरनेट की मतलब कि कोई एक कॉलम है उसको प्राइमरी की नहीं बनाते हो या इसके अलावा कोई दूसरे को प्राइमरी की बनाते हो, उसको बोलते हैं अल्टरनेट की। कैंडिडेट की मतलब क्या होगा, a primary key and the alternate key together are called candidate key. जहाँ प्राइमरी की भी है और कैंडिडेट की भी है किसी टेबल में, उन दोनों को मिलाकर हम बोलेंगे कैंडिडेट की। फॉरेन की क्या होता है, फॉरेन की मतलब कोई एक टेबल है, इसमें एक प्राइमरी की नहीं है वो कॉलम, और सेकेंड वाला कॉलम टेबल में ये सेम वाला फील्ड का ये प्राइमरी की है, तो उसको बोलते हैं फॉरेन की। अब क्यूरीज क्या होती है, क्यूरीज एक तरह से हम बोल सकते हैं कमांड होती है जिसका यूज करके किसी एक पार्टिकुलर डेटा को फेच किया जाता है डेटाबेस से, उसको बोलते हैं क्यूरीज। फॉर्म्स क्या होता है, फॉर्म्स एक काफ़ी आसान तरीका होता है जिसके थ्रू हम लोग डेटा को इंटर करते हैं और डेटा को डिलीट, मॉडिफाई वगैरह सारे चीज़ें करते हैं, ठीक है, बिना टेबल में जाए हुए। रिपोर्ट क्या होता है, रिपोर्ट एक प्रिंटेड फॉर्मेट होता है जिससे हम लोग क्या करते हैं, उसका अपने डेटाबेस या टेबल का प्रिंट आउट लेते हैं और उसके बाद से उसको उसके डेटा को एनालिसिस करते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें थी। सो अगर आपको PDF नीड है तो मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। अगर अच्छा लगा video please like and subscribe my channel. Thank you.